कामयाबी हासिल करने के लिए तीन चीजों की जरूरत होती है: सही समय, सही सोच और सही तरीका। उठो, जागो, बढ़ो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य की प्राप्ति न हो जाए। जो लोग अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते हैं, वही लोग अक्सर मंजिल तक पहुंचते हैं। निंदा से घबराकर अपने लक्ष्य को ना छोड़े, क्योंकि लक्ष्य मिलते ही निंदा करने वालों की राय बदल जाती है। जो सब्र के साथ इंतजार करना जानते हैं, उनके पास हर चीज किसी न किसी तरीके से पहुंच जाती है। आप अपना भविष्य नहीं बदल सकते, पर अपनी आदतें तो बदल सकते हैं और बदली हुई आदतें आपका भविष्य बदल देगी। हर छोटा बदलाव बड़ी कामयाबी का हिस्सा होता है। कोशिश हमेशा जारी रखो, क्योंकि तकदीर बदले या ना बदले, पर वक्त जरूर बदलता है। त्याग के बिना कुछ भी पाना संभव नहीं, क्योंकि सांस लेने के लिए भी पहले सांस छोड़नी पड़ती है। चर्चाएं खास हो तो किस्से भी जरूर होते हैं। उंगलियां भी उन पर ही उठाई जाती है जो मशहूर होते हैं। जिंदगी में वही व्यक्ति असफल होते हैं जो सोचते तो बहुत है पर करते कुछ भी नहीं। उम्मीद जिंदा रखिए साहब, आज हंसने वाले कल तालियां भी बजाएंगे। इंसान होना भाग्य की बात है, मगर इंसानियत होना सौभाग्य की बात है। सफलता का कोई मंत्र नहीं, ये सिर्फ मेहनत और लगन का फल होता है। और बहाना किनारे रख दीजिए और इस बात को याद रखिए कि हाँ, मैं ये कर सकता हूँ। दुनिया की कोई भी परेशानी आपकी हिम्मत से बड़ी नहीं होती। किस्मत सिर्फ मेहनत से बदलती है, बैठकर सोचते रहने से नहीं। तुम जहाँ हो वहीं से शुरुआत करो। जो तुम्हारे पास है उसका उपयोग करो। जो तुम कर सकते हो वो करो। इतनी देर भी मत करना कि सपने केवल सपने ही रह जाए और उम्र निकल जाए। सफलता पाने के लिए जेब में गांधी हो या ना हो, लेकिन दिल में आंधी जरूर होनी चाहिए। किसी चीज की सिर्फ चाह रखने से कुछ नहीं होता, तुम्हें उसकी भूख होनी चाहिए। हाथ की लकीरें सिर्फ सजावट बयां करती है। किस्मत अगर मालूम होती तो मेहनत कौन करता। जिंदगी हमें वो नहीं देती जो हमें चाहिए, बल्कि जिंदगी हमें वो देती है जिसके हम लायक है। जिंदगी से शिकायत मत करो, इसे जीना सीखो। जिंदगी तो वही है जो आपने खुलकर जी है, बाकी सब बकवास है। जिंदगी में कुछ पाना हो तो अपने तरीके बदलो, इरादे नहीं। जिंदगी जब थप्पड़ मारती है तो वो उम्र भर याद रहती है। जिंदगी में कभी हार जाओ तो चिंता मत करना, कोशिश करते रहना, मंजिल जरूर मिलेगी। छोटी सी जिंदगी है, इसे दुखी रहकर बर्बाद ना करे। खुश रहे, वो करे जो आप करना चाहते हैं। जिंदगी में ऊंचे मुकाम पाने के लिए अपनी सोच को भी ऊंचा करो। एक पल में आप अपनी जिंदगी बदल सकते हैं। कैसे? बस अभी से अच्छा सोचना महसूस करो।
लोग क्या कहेंगे, इस चक्कर में अपनी जिंदगी बर्बाद मत करो। वो करो जो अपने दिल को अच्छा लगता है। बदलाव से डरो मत, इसे अपना लो, यही आपकी जिंदगी को ऊंचाइयों पर लेकर जाएगा। अपनी जिंदगी का किरदार इतना अच्छा निभाओ कि पर्दा गिराने के बाद भी तालियां बजती रहे। हारने के बाद फिर उठ खड़ा होने का नाम ही जिंदगी है। अपनी हार में तुम जितना नीचे गिरोगे, अपनी कामयाबी में तुम उतना ऊपर उठोगे। मुझे नहीं पता कि मेरी लाइफ स्टोरी क्या होगी, लेकिन उसमें ये कभी नहीं लिखा होगा कि मैंने हार मान ली। सोचने से कहाँ मिलते हैं तमन्नाओं के शहर। चलना भी जरूरी है मंजिल पाने के लिए। जितना मिला है उतने में खुश रहिए, क्योंकि कई ऐसे भी होते हैं जिन्हें उतना भी नसीब नहीं हुआ जितना आपको कम लग रहा है। जिन्होंने आपको झुकाना चाहा उन्हें ही झुकाना है। मेरे दोस्त, पानी के ऊपर पानी से पानी लिखकर दिखाना है। खुद को एवरेज मत समझो, क्रेजी सोचो, अलग सोचो, तभी तो कुछ अलग होगा। जीते जी उन्हें वो इज्जत और खुशियां दो जिसके वो हकदार है, क्योंकि मरने के बाद रोने से कोई वापस नहीं आता। ऐसे डरते नहीं, लाइफ खेलती भी उसके साथ है जो खिलाड़ी बेहतरीन होते हैं। जब तक मंजिल ना मिले तब तक रुकना नहीं है। मेहनत के आगे किस्मत की इतनी औकात नहीं कि वो तुम्हारे सपने पूरे ना होने दे।